So guys welcome back हमारे YouTube channel technical bakait में। और आज हम आपके लिए लेके आए हैं वो फ़ोन जो भैया रीब्रांड करके चाइना हमको बेच रहा है इंडिया में अपना नाम बदल के। जी हाँ, यही वो फ़ोन है जो चाइना में लॉन्च किया जाता है Redmi Note 11 से और इंडिया में आते आते ये फ़ोन Poco M4 Pro 5G हो जाता है। तो अब तो आप समझ ही रहे होंगे कि कितना बड़ा झोल झाम हो रहा है हमारे साथ, और वो कर कौन रहा है? चाइना की कंपनी Xiaomi, जो कि इंडिया मार्केट में चाइना से चला Redmi Note 11 और आते आते इंडिया में हो गया Poco M4 Pro और बीच में 5G भी हो गया। तो यही सब हम आपको बताएंगे और बताएंगे इस फ़ोन की स्पेसिफिकेशन क्या है, ये फ़ोन मार्केट में कब लॉन्च हो रहा है। वैसे तो एक्सपेक्टेड डेट इसकी 9 तारीख थी, यानी कि आज ही के दिन इस फ़ोन को लॉन्च किया जाना था, लेकिन मे बी शायद ये फ़ोन अभी तक लॉन्च नहीं हुआ है मार्केट में। और इस फ़ोन का प्राइस रेंज 15,000 से 16,000 के बीच में रखा गया है। तो इस प्राइस रेंज के अंदर हमको कौन से स्पेसिफिकेशन इस फ़ोन में मिलने वाले हैं, क्या ये फ़ोन हमको मार्केट में आते ही परचेज कर लेना चाहिए या फिर हमको थोड़ा रुकना चाहिए और इस फ़ोन के स्पेसिफिकेशन सारे सब कुछ फंक्शन देख लेने चाहिए कि ये फ़ोन लेने लायक है इस बजट पे कि नहीं। तो चलिए एक नज़र डालते हैं इस फ़ोन के स्पेसिफिकेशंस पर और देखते हैं कि ये फ़ोन कैसा होने वाला है और इसकी क्या-क्या खूबियां हैं। लेकिन उससे पहले हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर आपने नहीं करा है। अगर आप हमारे नए व्यूवर्स हैं तो हमारा इस वीडियो में हम व्यू टारगेट रखते हैं 200 का, जो कि बहुत ही कम है। I hope ये तो टारगेट आप लोग पूरा कर ही सकते हो। तो सबसे पहले हमारे इस यूट्यूब चैनल technical bakait को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि ऐसे ही हमारे नए वीडियो आप तक पहुंचे सबसे पहले।
तो ये फ़ोन येलो कलर के बॉक्स के अंदर आता है, जहां पर आपको Poco के स्टिकर मिल जाते हैं, डॉक्यूमेंट मिल जाते हैं और एक सिलिकॉन कवर भी मिल जाता है। फ़ोन काफ़ी डिसेंट कलर का है और डिसेंट क्वालिटी का है। यही अलग से ब्रांडिंग करके जो Poco रीब्रांड करके बेच रहा है फ़ोन को, यही बड़ी सी ब्रांडिंग करके रखी हुई है। फ्रंट में भी आपको यहाँ पर सेफ्टी कवर पूरा चढ़ा हुआ, जहाँ पर बड़ा सा लिखा है Poco M4 Pro 5G और काफ़ी अच्छा फ़ोन है, काफ़ी वेट भी है, ठीक ठाक है। और साथ ही में आपको यहाँ पर चार्जर मिल जाता है तेईस वाट का और ये U S B type C cable. तो चलिए ये सब था फ़ोन के अंदर। और जैसे हमने बताया Redmi Note 11 को रीब्रांड करके बेचा जा रहा है इंडिया में Poco के नाम से। तो चलिए देखते हैं Poco की स्पेसिफिकेशन। स्टार्ट करते हैं इस फ़ोन की बॉडी और इसकी डिज़ाइन से। तो अगर आप बैक पे देखोगे तो ये फ़ोन कुछ इस टाइप का दिखने वाला है। कैमरा सेटअप के बगल में एक छोटा सा ब्लैक पैनल दिया है, जहां पर Poco ने अपनी बहुत बड़ी ब्रांडिंग करके रखी हुई है। ये फ़ोन आपको तीन कलर में अवेलेबल हो जाएगा, mysterious black, milky way blue और मिंट ग्रीन। अगर इसके प्राइस की बात करें तो वो तो हम लास्ट में करेंगे, लेकिन सबसे पहले हम इसके स्पेसिफिकेशन सारे देख लेते हैं। अब आते हैं इसके प्लेटफॉर्म पे। तो ये फ़ोन एंड्रॉयड 11 के साथ लॉन्च होने वाला है, जहां पर आपको एम आई यू आई की 12.5 वर्जन का सपोर्ट मिलने वाला है। जी पी यू इसमें यूज किया गया है मेल जी फिफ्टी सेवन का, और चिपसेट जो इसका होने वाला है मीडियाटेक डायमेंसिटी 810 5G होने वाला है। तो ये फ़ोन 5G है और सीपीयू इसका ऑक्टा कोर है, तो ये फ़ोन काफ़ी अच्छा वर्किंग करने वाला है। ये फ़ोन आपको दो वेरिएंट में अवेलेबल होने वाला है, एक सौ अट्ठाईस जी बी के साथ चार जी बी और एक सौ अट्ठाईस जी बी के साथ छः जी बी। अगर आप थोड़ा अच्छा जाना चाहते हो तो आपको यहाँ दो सौ छप्पन जी बी के साथ आठ जी बी की रैम भी अवेलेबल हो जाएगी। और ये जो रैम है U, U F S two point two है, यानी कि अल्ट्रा फास्ट स्पीड वाली। अब बात कर लेते हैं इसके कैमरे की, क्योंकि कैमरा में बहुत ज़रूरी होता है। बैक पे आपको डुअल कैमरे का सेटअप मिलने वाला है, जिसमें कि एक कैमरा है जो इसका मेन कैमरा है 50 मेगापिक्सल का वाइड कैमरा है और 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड कैमरा है। यहाँ पर आपको बैक पे एलईडी फ्लैश मिल जाएगा और ये कैमरा जो है वो एचडीआर और पैनोरमा को सपोर्ट करता है। फ्रंट पे अगर आप देखोगे कैमरा तो फ्रंट पे आपको 16 मेगापिक्सल का कैमरा मिलने वाला है, जिससे आप 1080 पिक्सल की रिकॉर्डिंग कर, कर सकते हो 30 फ्रेम पर सेकंड के हिसाब से। स्पीकर आपको यहाँ पे स्टूडियो मिलने वाला है, 3.5 एम एम का जैक भी मिलने वाला है और जो स्टूडियो स्पीकर है वो काफ़ी अच्छा है, काफ़ी अच्छी क्वालिटी देने वाला है, तो साउंड क्वालिटी भी इसकी काफ़ी अच्छी होने वाली है। अब बात कर लेते हैं इस फ़ोन की डिस्प्ले की, तो डिस्प्ले यहाँ पर आपको एलसीडी डिस्प्ले मिलने वाली है, आईपीएस एलसीडी, जो कि 90 हर्ट्ज़ पर रन करेगी। अगर इसकी ब्राइटनेस की बात करें तो 450 निट्स का ब्राइटनेस आपको यहाँ पर दिया गया है। साइज अगर हम देखेंगे तो 6.6 इंच की डिस्प्ले है यहाँ पर, और इसका जो एक्सपेक्टेड रेशियो है वो है ट्वेंटी रेशियो नाइन का, और जो इसका प्रोटेक्शन है वो गोरिल्ला ग्लास 3 का है या 5 का है, ये तो अभी हमको भी नहीं कंफर्म है। बैक पे लेकिन आपको गोरिल्ला ग्लास 5 का या 3 का सपोर्ट मिलने वाला है, दोनों में से कोई एक ना एक सपोर्ट आपको दे दिया जाएगा। अगर हम बात करें सेंसर की तो इसमें आपको फिंगरप्रिंट सेंसर मिलने वाला है जो कि साइड माउंटेड है। वाईफाई इसमें आपको डुअल बैंड मिलने वाला है, ब्लूटूथ, जीपीएस, एनएफसी ये सब भी आपको यहाँ पर मिलने वाला है। इंफ्रारेड भी आपको मिल जाएगा। यहाँ पर यूएसबी टाइप सी मिलने वाला है जो कि आजकल सभी फ़ोनों में सी टाइप ही दिया जा रहा है।
अगर हम बात करें इस फ़ोन के ओवरऑल लुक के बारे में तो फ़ोन काफ़ी अच्छा देखने में लग रहा है। जो साइड में इसकी ब्रांडिंग दी है ये काफ़ी अच्छी है वो भी, लेकिन अगर बात करा जाए इस प्राइस रेंज में अगर हमको आईपीएस एलसीडी डिस्प्ले दी जा रही है तो मे भी कहीं तक वो एमोलेड दे सकते थे, क्योंकि इतने ज़्यादा कुछ खास स्पेसिफिकेशन नहीं है इस प्राइस रेंज के अंदर। बाकी अदर फ़ोन में जो हमको रेडमी में मिल जाते हैं वही सब हमको Poco में थोड़ा कॉस्टली पड़ जाता है। तो यहाँ पर हमको थोड़ा लगता है कि इस फ़ोन में काफ़ी चीज़ें अच्छी करी जा सकती थी अगर रीब्रांड करके बेचा जा रहा है तो। लेकिन अब कंपनी जाने वो ऐसा क्यों कर रहा है या क्यों नहीं कर रहा है, या फिर मार्केट में अगर लाना ही था तो कुछ नया लेकर के आते, Poco M4 का कुछ नया लेकर के आते, वही पुराने फ़ोन को फिर से अपना नाम बदल के, हल्की सी डिज़ाइन बदल के, लुक बदल के बेचना मार्केट में नए नाम से,
कुछ ज़्यादा खास नहीं है। अगर एक नया ब्रांड लेकर के आते, नया फ़ोन, नया मॉडल लेकर के आते तो मैं भी काफ़ी अच्छा जा सकता था, लेकिन फिर भी इंडिया में इसको इतना ज़्यादा डिमांडिंग करा जा रहा है इस फ़ोन को, पर वो हमें नहीं पता क्यों इतना ज़्यादा डिमांडिंग करा जा रहा है। कुछ खास मुझे इस फ़ोन में ऐसा नहीं लगा, लेकिन इस प्राइस रेंज के हिसाब से अगर आपको फ़ोन अच्छा लगा हो तो आप इस फ़ोन के साथ जा सकते हो, वरना आपके पास बहुत सारे ऑप्शन है, किसी के साथ भी जा सकते हो। तो ये था हमारा आज का वीडियो। अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, कुछ पूछना हो तो हमें कमेंट कर लीजिएगा, लेकिन हमारे यूट्यूब चैनल technical bakait को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक करते रहिए पेल के टेक बकैती।